कि लोग आने वाले टाइम में मस्जिदों में अजान सुनना इनको हर पल ये खतरा सताए रहेगा कि हमारी गवर्नमेंट जो है वो कब गिर जाएगी।
आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं Digital India News का सोशल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ आकिब खान। हम इस वक्त डिस्ट्रिक्ट रजौरी के ब्लाक मंजाकोट के एरिया में हैं। हमारे साथ इस वक्त मज़ीद बातचीत करने के लिए Adv Rahoof khan साहब हैं। सबसे पहले टाइम देने का शुक्रिया।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, जिस तरीके से देखा जाए रजौरी पुंछ में जो है इंडिया अलायंस के जो कैंडिडेट हैं काफ़ी तादाद में जो है सर उनको वोट मिले हैं और वो जीते भी हैं। आप जो है सर क्या कहना चाहते हैं उसके बारे में?
सबसे पहले तो मैं रजौरी पुंछ और अनंतनाग के उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने इंडिया अलायंस के कैंडिडेट को वोट दिया, उनके लिए कैंपेन करी और उनको इस इलेक्शन में जितवाने के लिए उनके साथ दिन और रात मेहनत की और उन्हें जिताया। और इस बात से रजौरी पुंछ के और अनंतनाग के जितने भी हर कम्युनिटी के लोग हैं, किसी भी रिलीजन से हों या किसी भी कॉज से हों, चाहे पहाड़ी हो चाहे गुज्जर हो या किसी और कम्युनिटी का हो, हर एक व्यक्ति ने इंडिया अलायंस का जो है सपोर्ट किया और उनके लिए उन्होंने वोट डाला है।
सर आप देख सकते हैं आज जो है सर एनडीए जो है गवर्नमेंट बनाने जा रही है, आप सर इसको किस तरीके से देखते हैं?
सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जब इलेक्शन हो रहा था तो इंडिया अलायंस, जिसमें बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी ने ये डिसाइड किया था और एक साथ इलेक्शन जो है वो कंटेस्ट करने का उनका ये नज़रिया था और इस इलेक्शन में उनका ये टारगेट था कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को बचाने के लिए उनकी लड़ाई है, इस देश की डेमोक्रेसी को बचाने के लिए उनकी लड़ाई है और इस देश के सेकुलरिज्म को बचाने के लिए उनकी लड़ाई है। और इस देश में जो नफ़रत की राजनीति फैलाई जा रही थी, हिंदू और मुसलमान को आपस में बांटा जा रहा था, ज़ात के नाम पे लोगों को आपस में बांटा जा रहा था, उस टारगेट को लेकर इंडिया अलायंस ने एक साथ इलेक्शन कंटेस्ट किया और उसमें वो कामयाब हुए। बेशक आज जो है इंडिया अलायंस की गवर्नमेंट नहीं बन रही और किसी भी व्यक्ति को इस बात का अफसोस नहीं है कि इंडिया अलायंस जो है वो गवर्नमेंट नहीं बना रही, लेकिन जो इंडिया अलायंस का जो टारगेट था वो उन्होंने अचीव कर पाया। लेकिन दूसरी बात ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये वही बीजेपी है जिसने 400 पार का नारा दिया था, ये वही बीजेपी है जिसने कहा था कि हम इस बार पूरी मेजोरिटी से अपनी सरकार बनाएंगे। लेकिन बड़े अफसोस से ये कहना पड़ रहा है, ये वो बीजेपी जो इस बात का दावा करती थी 400 पार तो छोड़ो, उन्हें 300 पार जो है वो नहीं हो पाए और अपने दम पे तो उनकी हालत ऐसी हो गई है कि उन्हें 250 पार भी नहीं हुआ। और आज दो लोकल पॉलिटिकल जो पार्टी हैं उनकी सपोर्ट लेकर जो है वो अपनी गवर्नमेंट बनाए जा रहे हैं, लेकिन ये ज़्यादा देर तक टिकने वाली नहीं है। और इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं कि ये बीजेपी जो कहती थी जो कांग्रेस है वो एक डूबता हुआ जहाज़ है, मैं कह रहा हूँ कि कांग्रेस जो है एक जहाज़ है जो काफ़ी अरसे से, लंबे अरसे से जो है आज़ादी के टाइम से चला आ रहा है, लेकिन उस जहाज़ जो है वो डूबता हुआ नहीं था, बल्कि उस जहाज़ की जो स्पीड थी वो बहुत कम थी। लेकिन अब उस जहाज़ ने जो है स्पीड पकड़ ली है और इसका अब आने वाले टाइम में और देखेंगे इस जहाज़ की स्पीड ऐसी होगी कि इसके आगे जो बीजेपी का जो डबल इंजन की जो सरकार का दावा करते थे, आप आज 2024 के रिजल्ट के बाद उनका दो इंजन से एक इंजन हो गया। अब आने वाले चुनाव में देखेंगे ये एक इंजन भी आपको ढूंढने को जो है नहीं मिलेगा।
सर यूपी के अंदर देखा जाए तो किस तरीके से सर जो है वहाँ पे एसपी हो या इंडिया अलायंस हो, काफ़ी सारी जो सर वहाँ पे इनको सीट्स मिली है, वहाँ पे सर जो है आप, आप क्या कहना है इसके बारे में?
यूपी के लोगों को तो मैं बहुत दिल से सल्यूट करता हूँ इस बात के लिए जहां पे बीजेपी इस बात का दावा कर रही थी कि हम सत्तर से ज़्यादा सीटें जीतेंगे और एग्जिट पोल के मुताबिक भी तमाम मीडिया चैनल ये बता रहे थे कि सत्तर से ज़्यादा जो है बीजेपी वहाँ से सीटें जो लेगी। मंत्री जी ने ये कहा था कि ये यूपी के दो लड़के क्या कर लेंगे। यूपी के दो लड़कों को मतलब एक राहुल गांधी जी और दूसरा अखिलेश यादव, लेकिन यूपी के लड़कों ने ऐसा कमाल करके दिखाया जहाँ पे वहाँ के लोगों की सपोर्ट थी और आज मेजोरिटी में वहाँ पे जो है इंडिया अलायंस के इसके लिए वहाँ पे के लोगों ने जो है वोट किया। बीजेपी इस बात का भी दावा कर रही थी कि हमने वहाँ पे राम मंदिर बनाया, लोग उसके लिए वोट देंगे। अरे जहाँ पे तुमने राम मंदिर बनाया, जहाँ पे तुम लोगों को डिवाइड कर रहे थे, जहाँ पे तुमने हजारों मदरसों को बंद किया और मस्जिदों के ऊपर से लाउड स्पीकर आपने उतारे और चीफ मिनिस्टर जो है वहाँ के जब दस साल से बीजेपी की सर, सरकार है और चीफ मिनिस्टर ने इस बात का भी दावा किया था इलेक्शन के टाइम में कि लोग आने वाले टाइम में मस्जिदों में अजान सुनना भी भूल जाएंगे और आज मुझे लगता है उन्हें इस बात का जवाब मिल चुका होगा। अब जो बीजेपी वो कहती थी कि हम पूरी मेजॉरिटी से हम ये कर देंगे, ऐसे कानून नहीं ले आएंगे, लेकिन अब वो बात नहीं रही। जो बीजेपी अब इनको हर पल ये खतरा सताए रहेगा कि हमारी गवर्नमेंट जो है वो कब गिर जाएगी, कब जो है अपोजिशन वाले जो इंडिया अलायंस है वो अपनी सरकार बना।